एक आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का लीव्स है एंड यहाँ पे एक हल्का सा क्रीम या तो डस्टी टाइप का चीकू टोन का एक फ्लावर लुक दिख रहा है एंड बैकग्राउंड में ग्रे कलर का यहाँ पे बैकग्राउंड सेट दिख रहा है। इसमें आपको अगर जूम करके आपको दिखाऊंगा तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा नॉइज एंड बैकग्राउंड टेक्सचर जो कि वीविंग टेक्सचर दिख रहा है। एंड ये फैब्रिक आई थिंक सो कुछ साटिन फैब्रिक था जिसलिए ज़्यादा नॉइज नहीं है, बट मैं दूसरा जो आपको दिखाया था यहाँ पे आ, इसमें देखिए बहुत ज़्यादा नॉइज है बिकॉज इसमें फैब्रिक टू फैब्रिक वो जो टेक्सचर है फैब्रिक टेक्सचर वो भी हमें डिपेंड करता है, फैब्रिक टू फैब्रिक के ऊपर मैटर करता है कितना टेक्सचर वो ले रहा है, बिकॉज फैब्रिक में कई बार होता है वीविंग पतला होता है, कई बार होता है वीविंग हैवी होता है। तो अगर वीविंग ज़्यादा हैवी हो तो उसमें टेक्सचर कम आता है, अगर वीविंग पतला हो तो टेक्सचर ज़्यादा आता है। अब हमें टेक्सचर को हटाना होता है, उसके बाद इसमें कुछ फिल्टर इफेक्ट अप्लाई करना पड़ता है। जैसे हमने यहाँ पे देखिए पूरा इसका अगर जितना भी लेयर है सबको अगर मैं ऑन करूँगा तो आपको यहाँ पे एक चेंज दिखेगा। देखिए यहाँ पे मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ सो दैट आप अच्छे से एंड अगर आप इस स्क्रीन को अच्छे से समझ पा रहे हैं, जो भी मैं आपको कंपेयर करके बताना चाह रहा हूँ तो वो आप अगर अच्छे से समझ पा रहे हैं तो प्लीज़ आप एक बार कमेंट करके बताइएगा सो दैट समझ में आए, या तो आप अपना जो माइक है वो ओपन करके बताइएगा सो दैट मुझे समझ में आए कि आप कितना देख पा रहे हैं। इसका जैसे कि यहाँ पे इसको अभी मैं देखिए फैब्रिक ओपन किया एंड अभी मैं इसका जो भी ओरिजिनल उसके बाद जो हमने फिल्टर इफेक्ट अप्लाई किया उसके बाद मैं वो चीज़ ओपन कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आपको कुछ चेंजेस दिखेगा, मैं इसको और थोड़ा सा जूम करता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे आप अच्छे से नज़र रखिएगा, या तो जो इसका लीव्स है या तो जो फ्लावर्स है उसमें आप नज़र रखिए। देखिए यहाँ पे बहुत सारा टेक्सचर है, इसका कलर टोन भी थोड़ा सा अलग है एंड इसको हम अगर सारा चीज़ को ऑन करें तो देखिए इसमें ज़्यादा कुछ नॉइज़ या तो टेक्सचर दिख नहीं रहा है हमें एंड इसका कलर का टोन भी थोड़ा सा आप हमने किया हुआ है। आई होप सो आप सभी दोस्त को देख दे, देख पा रहे हैं, इसको समझ पा रहे हैं कि कैसे आ, इसमें आ, कलर्स को यहाँ पे यूज़ हुआ था। ओके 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 ठीक है, मुझे अरे ओके ओके मुझे आ, दिख रहा है, ठीक है आप आ, ओके सो देखिए यहाँ पे हमने कुछ पर्टिकुलर फिल्टर इफेक्ट या तो कुछ पर्टिकुलर हम यहाँ पे प्रोसेस को फॉलो करते सो दैट इसके ऊपर से जो भी नॉइज़ है उसको हम हटाते हैं एंड उसके बाद उसमें कुछ कलर का इंटेंसिटी या तो डेप्थ हम बढ़ाते हैं सो दैट वो प्रिंट के बाद इसका मोटा मोटी इसका जैसा लुक आए।
हाँ सर। क्लैरिटी आई है इसमें।
अब ये चीज़ मैं आपको आ, अगर मैं अपना पीसी से भी करके दिखाऊँ तो भी आपको खुद एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है, बिकॉज क्या होता है कि आप जहाँ पे जॉब करने जा रहे हैं मे बी उसका स्कैनर अलग है एंड मैं जो स्कैनर से स्कैन किया उसका स्कैनर अलग है, सो आपको उसमें भी थोड़ा सा फ़र्क आते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊँ कि इतना ह्यू सैचुरेशन में आपको टेन परसेंट लेना है, रेड को थोड़ा सा बढ़ाना है, येलो को थोड़ा सा कम करना है, तो वो मे भी आपको डिपेंड करेगा आपका स्कैनर के ऊपर कितना आपने स्कैन करने के बाद उसका इंटेंसिटी आया। सो वो आपको एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा। उसके लिए मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ सो that आप समझ पाए कि जब हम फैब्रिक को स्कैन करते हैं उसमें क्या क्या इफेक्ट अप्लाई करना पड़ता है, फिल्टर इफेक्ट, एंड किस किस तरीके से हमें उसको प्रिंट के लायक बनाना होता है। आफ्टर दैट आते हैं उसका कलर को हमें चूज करना कि हमें इसमें कितना इंटेंसिटी आता है, कितना हम डिफरेंट चेंज करेंगे ह्यू सैचुरेशन में या तो कलर बैलेंस में, सो दैट हमें एग्जैक्टली फैब्रिक का कलर मिल जाए। फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक, जो कि आज का हमारा टॉपिक है, वो आएगा कि हमें फैब्रिक के हिसाब से कोई दूसरा ड्रेस, हमें दूसरा टाइप का डिज़ाइन अगर जब बनाना हो तो उसमें कलर्स को कैसे उसमें डालना हो, या तो उसका पर्टिकुलर मोटिव को कैसे उसमें डालना हो, ठीक है ना। देखिए, सो यहाँ पे जब हम फैब्रिक को स्कैन करते हैं, स्कैन क्या हो, फैब्रिक के ऊपर हम कुछ फिल्टर इफेक्ट अप्लाई करते हैं। एंड ये चीज़ मैं अपने लिए भी रखता हूँ एंड हमारा जो भी जूनियर आते हैं, जैसे कुछ हम जूनियर स्टूडेंट या तो जूनियर हमारा ऑलवेज रहती है, हेल्पर नहीं बोलूँगा मैं, जूनियर डिज़ाइनर बोलूँगा, तो हमारा काम को हेल्प करने के लिए उनको रखा जाता है। इसीलिए मैं ये चीज़ रखता हूँ, जैसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके मैंने रखा हुआ, देखिए ये फैब्रिक है, फैब्रिक का जो स्कैन किया हुआ फैब्रिक, उसके बाद हमने कुछ स्मार्ट ऑब्जेक्ट यहाँ पे अप्लाई किया था अपना फैब्रिक में कुछ पर्टिकुलर चेंजेस करने के लिए। यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, देखिए लेयर एक एक ओपन करता हूँ एंड आपको मैं प्रोसेस भी दिखा दूंगा ताकि आप खुद कर पाए। तो पहले हम जब भी इसको करते हैं, जब भी हम स्कैन किया हुआ कोई भी फैब्रिक को लेते हैं, उसके बाद हमने यहाँ पे कुछ फिल्टर इफेक्ट अप्लाई करते हैं। देखिए ये सिर्फ एक ही हमने फिल्टर इफेक्ट अप्लाई किया और कुछ नहीं किया हुआ। देखिए यहाँ पे मैं जूम करके दिखाता हूँ, तो ये अगर फिल्टर इफेक्ट को मैं ऑफ करूँ तो आपको पता चल जाएगा। देखिए कितना आपको यहाँ पे फिल्टर इफेक्ट को जब भी मैं ऑफ करूँ तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा बहुत सारा नॉइज एंड बहुत सारा टेक्सचर आपको दिख रहा है। अगर मैं फिल्टर इफेक्ट को ऑन कर रहा हूँ, देखिए उसी में सिर्फ सिर्फ फिल्टर इफेक्ट में आपको काफ़ी चेंजेस मिल रहा है। तो अल्टीमेटली हमारा फिल्टर का ही काम होता है जो कि हमारा नॉइज को दूर करते हैं एंड इसमें डेप्थ लाते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या क्या अप्लाई किया था एक एक मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। देखिए एक काम एक काम करते हैं, यहाँ पे स्मार्ट ऑब्जेक्ट है तो, तो काफ़ी रेंडरिंग होने में टाइम लगेगा, मैं आपको करके बता दूँ सो दैट आपको समझ में आए। एंड उसके लिए मैं छोटा सा कोई भी एक मोटिव लेता हूँ सो दैट हमें ज़्यादा समझ में आए। जैसे यहाँ से एक पर्टिकुलर मोटिव को मैं कट कर लेता हूँ, जस्ट एक रफली सिलेक्शन में लेता हूँ एंड आई थिंक सो इसका सिलेक्शन मेरे पास होगा, तो हाँ ठीक है, तो इसका मैं जस्ट इसको सिलेक्शन करके कट कर लेता हूँ कंट्रोल जे करके, ठीक है ना। एंड इतना पोर्शन ही मैं फ्लावर का इतना पोर्शन ही सिर्फ आपको फिल्टर इफेक्ट अप्लाई करके दिखाता हूँ। एंड ये एकदम फर्स्ट स्टेज होता है जब भी आप कोई भी स्कैन करके फैब्रिक को लेते हैं। उसके बाद आता है दूसरा चीज़, जब कलर को इंटेंसिटी डेप्थ बढ़ाना, बाकी सब चीज़ आते हैं। एंड यही चीज़ करने में बहुत सारा बिगिनर दोस्त जो कि बिगिनर स्टूडेंट होते हैं textile and digitalprint designing में, उनको बहुत प्रॉब्लम आते हैं। सो दैट मैं ये चीज़ पहले आ, उन सभी दोस्तों को सिखाता हूँ एंड आपको भी यही चीज़ पहले बताऊंगा। आफ्टर दैट आप बाकी चीज़ें तो बहुत ईजिली कर लेंगे, बिकॉज बाकी प्रोसेस टोटल एक्सपेरिमेंट गेम होता है, बट जो नॉइज़ को हटाना होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, ठीक है। अब मैं सिर्फ इसका नॉइज़ को हटा के आपको दिखाता हूँ। इसका जो बैकग्राउंड है उस बैकग्राउंड को मैं यहाँ पे रखता हूँ एंड बैकग्राउंड के बाद यहाँ पे इसको मैं लेता हूँ एंड इसको अगर मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट का कन्वर्ट कर लूँ तो बहुत ईजी होता है हमारे लिए। बाद में हमें अगर इसको अगर कुछ भी चेंज करना हो, हमें कोई भी जो फिल्टर इफेक्ट हम अप्लाई कर रहे हैं उसमें अगर कोई मॉडिफिकेशन लाना हो तो हमारा स्मार्ट ऑब्जेक्ट बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो देखिए यहाँ पे जब हम पर्टिकुलर कोई भी स्कैन किया हो फैब्रिक के ऊपर, पहले इसको अगर नॉइज़ को हटाना होता है पहले हम क्या करते हैं, गॉसियन ब्लर यूज़ करते हैं, बिकॉज इसका जो नॉइज़ है उसको हटाने के लिए हमें थोड़ा सा ब्लर करना पड़ता है। फिल्टर में जाएंगे, ब्लर में जाएंगे, गॉसियन ब्लर यूज़ करेंगे। अब जैसे आपको मैं बता रहा हूँ कि इसमें जब हम गॉसियन ब्लर यूज़ करते हैं उसमें भी एक रेशियो होता है कि हमें अगर मोटा मोटी हम एक डिज़ाइन को 300 में स्कैन करें तो मोटा मोटी हम 2 से 3 पिक्सल तक उसका जो ब्लर है वो हम हटाते हैं, बिकॉज उससे ज़्यादा करेंगे तो मोटिव का क्लियरिटी खत्म हो जाता है, इसके लिए वो भी हमें ध्यान रखना पड़ता है। मैक्सिमम हम एक एक, एक पिक्सल या तो 2 पिक्सल या तो 3 पिक्सल तक हम गॉसियन ब्लर देते हैं। अगर हम 600 में स्कैन करते हैं, जबकि 600 रेजोल्यूशन में, तो हमें कम से कम 4-5 पिक्सल का देता है, बिकॉज ये रेजोल्यूशन के ऊपर फोटोशॉप का टोटल जो एल्गोरिदम है, टोटल जो फोटोशॉप का पिक्सल गेम है ना, वो रेजोल्यूशन के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर हम 150 रेजोल्यूशन में या तो 100 रेजोल्यूशन में स्कैन करें तो उसमें हमें 0.5 का ब्लर देना पड़ता है, अदरवाइज वो बहुत ज़्यादा ब्लर हो जाता है, बिकॉज ये टोटली रेजोल्यूशन के ऊपर डिपेंड करते हैं फोटोशॉप पिक्सल, ठीक है ना। बिकॉज अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँ, वन सेकेंड, अगर मैं यहाँ पे आपको इमेज साइज खोल के दिखाऊँ तो जो रेजोल्यूशन है ना, रेजोल्यूशन चेंज करता हूँ, इसका जो पिक्सल है, पिक्सल डायमेंशन है वो चेंज होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको 100 कर रहा हूँ, देखिए पिक्सल डायमेंशन चेंज हुआ, तो इसके लिए पिक्सल के ऊपर ही हमें ऑब्वियसली ब्लर करना पड़ता है, तो इसलिए हमारा जब ब्लर का या तो जो भी फिल्टर इफेक्ट हम अप्लाई करते हैं वो टोटली रेजोल्यूशन के ऊपर हमें डिपेंड करता है, ठीक है ना। अब हमें यहाँ पे फिल्टर इफेक्ट अप्लाई करते हैं। जैसे यहाँ पे मैं ब्लर में गया एंड फिल्टर में गया, ब्लर में गया, गॉसियन ब्लर अप्लाई किया। तो फर्स्ट हमें गॉसियन ब्लर अप्लाई किया। अब गॉसियन ब्लर में भी मैंने जैसा आपको बताया यहाँ पे मैक्सिमम मैं 2 पिक्सल ऐड करूंगा, उससे ज़्यादा करेंगे तो देखिए इसका डिटेलिंग जो है वो खत्म हो रहा है। अगर मैं इसको 3 पिक्सल कर रहा हूँ, 3 पिक्सल कर रहा हूँ, देखिए बहुत ज़्यादा डिटेलिंग खत्म हो रहा है, तो हम इसको मैक्सिमम 2 पिक्सल करेंगे इस पर्टिकुलर में मुझे जैसा लग रहा है। एंड वो हम डिपेंड करते हैं कि इसमें कितना हमें ज़रूरत है, कितना हमें नहीं करना है, इसलिए मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट किया सो दैट हमें समझ में आए। तो इसको मैंने 2 पिक्सल किया एंड आफ्टर दैट हमें जो करना पड़ता है उसमें और एक चीज़ जो हमें अप्लाई करते हैं वो कि बहुत ज़्यादा काम आते हैं, जो गॉसियन ब्लर के साथ साथ और एक ब्लर आते हैं जो कि हमारा एज को भी थोड़ा सा शार्पन करते हैं, जो बैकग्राउंड है उसको ब्लर करते हैं। फिल्टर ब्लर में जाएंगे, सरफेस ब्लर करेंगे। सरफेस ब्लर का काम क्या होता है, सरफेस ब्लर का काम होता है इसको जूम करके आपको दिखाता हूँ। देखिए सरफेस ब्लर का काम क्या है, मैं इसको अगर प्रीव्यू को ऑफ एंड ऑन करूंगा तो आपको समझ में आएगा। जो बैकग्राउंड नॉइज है उसको हटाना एंड जहाँ पे एज दिख रहा है उस एज को मेंटेन रखना। जो एज है उसमें ब्लर ना हो, जो बैकग्राउंड नॉइज है वहाँ पे सिर्फ ब्लर हो। तो इसको हम जब भी प्रीव्यू करते हैं आपको यहाँ पे दिखेगा जो एज है देखो एज इट इज़ है। इसको हम यहाँ पे जो ऑप्शन है उस ऑप्शन को हम मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, चाहे रेडियस, यहाँ पे जैसे रेडियस को हम बढ़ाते रहेंगे तो इसका जो ब्लर का इंटेंसिटी वो बढ़ते जाएगा। मैं जस्ट को अगर थोड़ा सा छोटा करके आपको दिखाऊँ, देखिए। एंड मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे बैकग्राउंड को भी थोड़ा सा लेता हूँ, नहीं तो बैकग्राउंड अगर नहीं ले रहे तो आपको ज़्यादा समझ नहीं आ रहा, आई थिंक सो मुझे ऐसा लग रहा है। तो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे इसको डिलीट करता हूँ, क्लियर स्मार्ट फिल्टर करता हूँ एंड साथ साथ में ये इतना जो बैकग्राउंड है इसको मैं थोड़ा सा लेता हूँ सो that आपको और अच्छे से समझ में आए, ठीक है ना। अब कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करते हैं। अब सेम वही प्रोसेस हम करते हैं, फिल्टर में जाते हैं, ब्लर में जाते हैं, गॉसियन ब्लर एंड इसमें 1.5 या तो 2 कुछ भी हम ले सकते हैं। एंड फिल्टर में जाते हैं, ब्लर में जाते हैं, सरफेस ब्लर। अब जब भी ये दो आप फिल्टर अप्लाई कर देंगे तो उसमें जो नॉइज़ है ना मोटा मोटी आपका गायब हो जाते हैं। देखिए आप बैकग्राउंड में देखेंगे और अच्छे से समझ में आएगा, इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए अब इसमें जो रेडियस है उसको हम मॉडिफाई करेंगे, यहाँ पे 5 डाल के देखेंगे कितना आ रहा है, यहाँ पे हम 3 डाल के देखेंगे तो इसमें हमें समझ में आता है कितना ब्लर हो रहा है कितना नहीं हो रहा है। वो अकॉर्डिंग टू फैब्रिक हमें अलग अलग से करना पड़ता है। जैसे हम यहाँ पे थ्रेशोल्ड अगर कम रखेंगे तो थ्रेस अपना ब्लर कम होगा एंड जो रेडियस हम बढ़ाते रहेंगे, जैसे इसको हम 10 कर दिया एंड यहाँ पे मोटा मोटी एक एवरेज चलते हैं कि इसको अगर हम 10 करें तो इसको 5 करते, इसको अगर हम 8 करें तो इसको हम 4 करते, इसको अगर हम 12 करें इसको 6 करते, इस तरीके से हमारा एवरेज मोटा मोटी चलता है। जैसे मैंने यहाँ पे 10 किया तो यहाँ पे हम 4 करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब देखिए आपको काफ़ी फर्क आपको नजर आ रहा होगा। Surface blur and Gaussian blur apply करने के बाद इस पर्टिकुलर का जो भी मैंने यहाँ पे अभी आपको दिख रहा होगा बैकग्राउंड एंड इसका जो भी फ्लावर्स है, जो भी यहाँ पे था नॉइज, उसमें काफ़ी फर्क आ गया, जो नॉइज है वो हट गया। तो ये फर्स्ट स्टेप होता है कभी भी स्कैन करने के बाद, ओके। एंड दूसरा होता है जो कि इसके ऊपर अब पर्टिकुलरली जो भी हमने नॉइज को हटा लिया, अब इसका एज को थोड़ा सा हमें शार्प करना पड़ता है ताकि वो प्रिंट के बाद इसी तरीके का लुक दिखे। ऐसा ना हो कि बिकॉज हमें देखिए यहाँ पे जो एज दिख रहा था उस एज को थोड़ा सा इसमें ब्लर हो गया बिकॉज हमने ब्लर अभी अप्लाई किया। अब हम यहाँ पे फिल्टर में जाएंगे, अनशार्प मास्क में जाएंगे, शार्पन में जाके तो हम यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसका जो एज है उसको शार्प कर सकते हैं। अब इसमें हम जो कि रेजोल्यूशन हम यहाँ पे 300 रेजोल्यूशन लिया तो जिसमें हम 300 रेजोल्यूशन लेंगे बिकॉज यहाँ पे अमाउंट हम उस तरह देना चाहते हैं। एंड उसके बाद रेडियस को हम 1 पिक्सल या तो 1.5 या तो 2 मैक्सिमम इतना ज़्यादा यूज़ करते हैं। जैसे हम यहाँ पे 1.5 यूज़ करूँगा तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे मिल सकता है। तो हमने क्या अप्लाई किया, 3 फिल्टर इफेक्ट अप्लाई किया, एक Gaussian blur, surface blur, unsharp mask, so that हम इसका पर्टिकुलर जो नॉइज है उसको हम हटा पाए।
Okay, so hope so guys आपको अभी तक जो भी मैंने बताया वो आपको आइडिया लगा होगा कि पहले पहले किस तरीके से इसका जो नॉइज़ है उसको हमें हटाना होता है, बिकॉज ये फर्स्ट स्टेप होता है, हमें इसका नॉइज़ को हटाना होता है। अब इस नॉइज़ को हटाने के लिए जैसे मैंने बताया कि इसमें नॉइज़ थोड़ा सा कम दिख रहा है, अगर हमें दूसरा कोई देखना हो ना, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला ये वाला मोटिव में देखिए नॉइज़ थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है, तो अगर हम इसमें करने जाए ना तो इसमें थोड़ा सा हमें जो मोटिव्स जो भी हमने अभी अप्लाई कर रहे थे उसमें थोड़ा सा हमें ज़्यादा करना है। जैसे इसको हमें अगर यहाँ से मैं इसको कट करता हूँ, एंड इसीलिए मैंने दो तीन अलग अलग स्कैन किया हुआ फैब्रिक का एग्जाम्पल लिया था सो दैट आप अच्छे से समझ पाओ। एंड इसको मैं जस्ट कंट्रोल जे कर कॉपी करता हूँ, एंड ये सब जितना भी स्कैन किया हुआ सब 300 रेजोल्यूशन में स्कैन किया होता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसको मैं करता हूँ सेम वही प्रोसेस, कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, filter, blur, Gaussian blur, so that इसका नॉइज थोड़ा सा डाउन हो। अब यहाँ पे मैं वन ले रहा हूँ बिकॉज इसमें ज़्यादा लग रहा है, इससे ज़्यादा करेंगे तो ऑब्वियसली हम इसके बाद चेंज कर सकते हैं, बिकॉज हम स्मार्ट ऑब्जेक्ट में करें तो हम कभी भी इसका जो नॉइज़ है वो हम चेंज कर सकते हैं। फिल्टर में जाएंगे, ब्लर में जाएंगे, सरफेस ब्लर। अब सरफेस ब्लर में हमने वही अप्लाई किया जो हमारा प्रीवियस डिज़ाइन में कर रहे थे। एंड दूसरा हम जाएंगे अनसप मार्क, तो अनसप मार्क के लिए मेरा शॉर्टकट क्या हुआ है और उसको हम अप्लाई करेंगे तो वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। देखिए अनसप मार्क करेंगे, अब अनसप मार्क पे हमने यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया हुआ है तो वन पिक्सल हम लेते हैं, यहाँ पे टू हंड्रेड लेते हैं, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो मोटा मोटी इसका विविंग टेक्सचर था ना वो खत्म हो गया, बट हाँ थोड़ा थोड़ा टेक्सचर अभी भी दिख रहा है। तो उसके लिए हम प्रिंट के टाइम एक बार प्रिंट करके देखेंगे, अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा और ब्लर करेंगे, थोड़ा सा और सरफेस ब्लर करके उसके बाद शार्पन ऐड करेंगे तो थोड़ा सा और जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा और खत्म होगा। सो इस तरीके से पहला स्टेप आपको ये करना पड़ता है। यानी इस टाइप का डिजाइनिंग में जो कि बैकग्राउंड प्लेन फ्लैट सॉलिड होता है तो उसमें हम ज़्यादातर यही करते हैं कि फ्लावर या तो जो भी मोटिव्स है उसको पेन टूल से कट करके पूरा अलग कर लेते हैं। आफ्टर दैट उसके ऊपर से हम पूरा डिज़ाइन में जो भी ब्लर या तो सरफेस ब्लर, आफ्टर दैट जो भी फिल्टर इफेक्ट है वो हम अप्लाई करते हैं, सो दैट बैकग्राउंड में जो नॉइज़ दिख रहा है उसको हटाना हमें उसके लिए अलग से मेहनत नहीं करना पड़े, उसके लिए हम सॉलिड कलर का कोई भी एक इफेक्ट डाल दें तो उसमें मोटा मोटी अच्छा रिजल्ट आ जाए। सो वो चीज़ हम करते हैं। तो पहला काम होता है कि हमें इसका विभिन्न टेक्सचर को हटाना, जो कि अभी देखिए हमने काफ़ी हद तक यहाँ पे कर लिया, उसके साथ साथ थोड़ा सा शार्पन भी हमने कर लिया। अब उसके बाद अगर मुझे और थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए तो हम यहाँ पे उसके ऊपर फिर से डबल क्लिक करेंगे तो उसके ऊपर फिर से हमारा स्मार्ट ऑब्जेक्ट का जो स्मार्ट फिल्टर है वो फिर से ओपन होगा। एंड अगर हम थोड़ा सा अप एंड डाउन करें तो हमारा फिर से वो अप एंड डाउन हो सकता है। जैसे हमने यहाँ पे करेंगे, देखिए गाउसियन ब्लर को फिर से मैंने ओपन करने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं दो पिक्सल डाल रहा हूँ, देखिए दो पिक्सल देने के बाद इस तरीके का दिख रहा है। एंड उसके बाद मैं जब भी एंटर करूँगा तो देखिए अनसप मार्क में थोड़ा सा अगर और मैं बढ़ाऊँ तो शार्पन थोड़ा सा और बढ़ सकता है।
तो ये टोटल एक्सपेरिमेंट गेम होता है, इसी को हमें पहले सीखना है, समझना होता है। इसको मैं जस्ट रेजोल्यूशन 300 करके देखता हूँ तो देखिए काफ़ी हद तक ये शार्पन, और चाहे तो और हम शार्पन कर सकते हैं, बिकॉज मुझे लग रहा है कि अभी तक शार्पन उतना ज़्यादा नहीं लग रहा, तो और शार्पन हम कर सकते हैं। दो पिक्सल ऐड करते हैं, दो की जगह हम तीन ऐड करते हैं। शार्पन में क्या हो रहा है, जो उसका एज है उस एज को वो साफ कर रहा है, ठीक है। एंड उसके बाद हम यहाँ पे गॉसियन ब्लर को सरफेस ब्लर ऐड किया था, सरफेस ब्लर को मैं यहाँ पे रखता हूँ गॉसियन ब्लर को ऊपर, एंड गॉसियन ब्लर को मैं सबसे नीचे कर देता हूँ, वो सबसे अच्छा रिजल्ट देता है। गॉसियन ब्लर पहले, after that surface blur, after that unsharp mask, ठीक है। तो ये पहले प्रोसेस आपको करना पड़ता है जो आपका मोटिव का डिटेलिंग लाने में हेल्प करता है, बैकग्राउंड नॉइस को हटा के डिटेलिंग ला के शार्पन दे के मोटा मोटी एक स्कैन किया हुआ फैब्रिक को प्रिंट के लायक बनाता है। तो फर्स्ट स्टेप आपका ये होता है, पहले Gaussian blur, then surface blur, then unsharp mask. I hope so guys इतना तक आपको आइडिया क्लियर हुआ होगा। उसके बाद आएंगे हम दूसरा पोर्शन में। तो इस तरीके से पहले हमें मोटिव का जो नॉइज है उसको हटाना होता है।